नमस्ति स्मिधा वीडियो में आप सबका बहुत स्वागत है माई नेम इस वस्मिधा वेल्कम ट्यू ए न्यू ब्लॉग अभी साड़े ग्यारा बज़े और मैं अभी शुट करूँ में सुबह थोड़ा सा खराब हो गया था इसके बद से शुट नहीं कर पा रही थी देखो मैं सुबह से मुझे दो बार उल्टी हो गया ऐसे वह पेट कल लूज मोशन हो रहा था फिर ठीक हो लूज मोशन ठीक हो गया अभी उल्टी हो गया और वह भी आज लेट पे गए उनको साड़े नौ में जाना था फिर मेरी तब्यात देखते हुआ चुट्टी ले लूगा नई नहीं ठीक हो जाओंगी ऐसे फिर वह ना ना वाना हो गए उसके बाद अच्छा लगा फिर उसके बाद बो गए साड़े दस के आस पास बहुग है अभी मैं यह सारे मिर्ची का सब निकाल रही हूँ हूं सब अलग कर रहे हूं से परट कर रहे हूं उसको यह जो पीछ तो यह बहुत दिन तक जागा नीचे थोड़ा टीशू वेपर ऊपर टीशू और एयर टाइट कंटेनर में रख तो 15 अब 20 दिन जाएगा और कुछ में इस यह एक चौकलेट मॉफिन का था डबा तो मैं इसको इसके अंदर भी ऐसे टीशू के तुरू रख रही हूं और फ्रीज में डालना है अच्छे से टाइट करके फ्रीज में इसको रियूज कर सकते हैं हम इसे रखने से ना तो मॉश्चराजर मतलब जो मॉश आज का खाना तो यही है गरम चाबल रिशू का घी डाल रही हूं में तो घी तो बिल्कुल नहीं और आलू में थोड़ा सा उसके लिए नीमबू डाला नमक तो बस आज इतना ही है साधा सीधा खाना क्यूंकि मेरे मेरे पेट खराब है इसका विसे रिशू का भी गाना है चाबल और आलू मेरे आलू में से प्यास गया है रिशू के आलू में प्यास नहीं था उसका घी था ओके ओके बोल रिशू किसने किया इसको बहुत लिकानने के लिए सब को तेड़ा करना जरूए था रिशू बुक किस है रिशू डिशूर में सो गये थे अब भी उठे चे बज गया है और रिशू अभी मक्ही मानने में बीजी है रिशू मक्ही मार रही है मक्ही नहीं ममा सा जरू बिल्कु उठने को मनी नहीं कर रहा था सिब रिशू के बज़े से मैं उठी में और एक घंटा भी सो सकती थी लेकिन रिशू उठ गया तो उठना ही पड़ा अभी मज़े भूद लग रही है और दिमाग में बहुत सारा चीज आ रहा है ऐसे कि यह खालों वो खालों फिर याद आ रहा है कि भई मेरे पेट खराब है फिर क्या हिल्दी ऑप्षिन क्या फली खा लेती हूं सबसे हिल्दी भई है और कुछ बनाने की भी मन नहीं है मतलब बुझे बहुत नीद आ रही है अब स्नाक्स में ये पेडु और ये ऐपनल को में काटके लाई और ङता है चलिशी क्या एक खरे काटे के चलिशा रोज़े इनिटाल हो गया है यह एक और यह वालनट रिशो को वालनट बहुत पसंद है पसंदे रिशु को टीपी बहुत पसंद है और कुछ पसंद है कि तू ना जादबाट मत ठीक है फैंस आपकर लिया ठीक है के फोन जाप करिया धी आ गया फोन साब कलिया चलो तूने बोला मैं दिमाग तीमाग काम नहीं करता उसके बाद साप नहीं साप नहीं सापे क करें का ओन 주고 का ठीक है प्राइटा करी यह समझ में विए यॉघर थेशु कभी कभे एसा बात कर देता है ना एसे कुछ बात बोल देता है जो बहुत ही फणी लगता है और बहुत ही ऐसे इसने बोल दिया इस सुसा लेकिन दिमाग खराक करने माली बात बोलता है मामा एस इस इस बाई खालर से को अड़ि दरवाजा दो खोल क्या ने ने ममा हाथ ने करें अभी मन नहीं है ममा का तुम करो तुम करो इधर रिशु मुमु तुटू ऐसे ऐसे मैं इधर करती हूँ वाँ टू ट्री पॉ पाइंग तुम करें इसे गंड़ा से करें ओके ठीक है पापा को दिखा देंगे वाँ रिशु कितना अच्छा है रिशु बहुत ही सुन्दर है प्रिटी है मैंने चावल मैंने बिठा दिया है अभी वो आएंगे ना दोके तो उसके बाद बताएंगे कि क्या खाना है मैं तो आज फिर से बही हालू बॉइल आलू और चावल खाने वाली हूँ क्यों मेरा लूज मोशन ठीक हो गए अभी मुझे लग रहा है कि मुझे ग्यास्टिक की जो प्रोब्लेम था मेरा फिर से अभी से लग रहा है थोड़ा सा पेट कुस तो हो रहा है ऐसे तो मैंने अभी सबजा सिर्स और भूसी और ग्लुकोस मिला के पानी पिया कि वह पेट मतलब उनको सर दिये तो उनको तीखा खाने का मन कर रहा है और मैं तीखा नहीं खा सकती है ऐसा है घर पर ओपोजिट चल रहा है हमारा और रिशू सर के लिए भी कुछ बनाएंगे अफे बनाएंगे सब कुछ खतम हो गया क्लीनिंग ब्लीनिंग सब हो गया और वो दोनों गये हैं अंदर इशु पागल हो रहा था मतलब वो खुद खाना कहता है फिर चलो ऐसी रूम पे और मेरा भी आज तो साधा सिधा दिन भर लंच भी बई था डिनर भी बई था पेट गरम हो गया गया पानी पीती हूं एक गलत वर्ट्स बोलती हूं तो पूरी खराब हो जाती है मेरी क्लीनिग तो में जब बार बार रेकॉर्ड करना पड़ता है कि मेरी हिंदी अभी तो बहुत सुधर गई है बहुत जादा तो मैं क्या बोल रही थी कि सब्जार से इसकी पानी अभी पीऊं कि कभी किसी को कुछ ना हो सब सूस्त ही रहे अगर हुआ तो आप यह ले सकते हो आज के वीडियो में यही पर खतम करते हैं आई होप आपको मेरे वीडियो अच्छा लग रहा होगा अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल और हमेशा की तरह कीप स्माइलिंग भी हापी हर हर महादेब